तो गाइस अब हम करवाने जा रहे हैं जो हमारा 6.2 है नाइन्थ स्टैंडर्ड का, और इसके बाद ये हमारा चैप्टर पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। देखो गाइस आज सबसे बड़ी बात है कि आज हमारा बजट भी पेश हुआ है और बजट के दिन ही हम लोग ये चीजें पढ़ने जा रहे हैं। और मैं बोलूंगा देखो ये चीजें तो पुरानी हैं और मुझे हमें हमारे एग्जाम में तो क्वेश्चन इसी से करना है, जो चीजें इसके अंदर दी उसी को देख के करना है। बट गाइस आप सभी को बोलूंगा कि ये सब चीजों में थोड़ा अपडेटेड रहा करो, जिससे क्या होगा कि अगर फ्यूचर में आप जाओगे, साइंस के स्टूडेंट, साइंस के स्टूडेंट को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है क्योंकि उनको ये सब चीजें पता नहीं रहती कि भाई कैसे क्या कैसे बैलेंस करते हैं, कितना टैक्स भरते हैं, क्या करते हैं। बट थोड़ा बहुत नॉलेज रखो, बाकी कोई टेंशन नहीं है, सब चीजें हो जाएगी। तो देखो यहाँ गाइस ये टेबल, ये टेबल को एक बार, एक टेबल तो मैं बता देता हूँ, इसके बाद दो टेबल और है जिसको आप सभी को पढ़ना चाहिए। तो अगर मैं पहले टेबल की बात करूं तो पहले टेबल में up to age of 60 year, मतलब जिसका 60 साल तक का एज है उनके लिए कुछ चीजें दी हुई है। अप टू 2,50,000 तक इनकम टैक्स नील रहेगा, मतलब इनकम टैक्स नहीं रहेगा, एजुकेशन सेस भी नहीं लगेगा, सेकेंडरी एंड हायर सेकेंडरी जो सेस होता है वो भी नहीं लगेगा। और अगर मैं बात करूं 2,50,001 रुपीज से लेके 5 लाख तक अगर आप अर्निंग करते हो तो आपको 5% टैक्स लगेगा। 5% क्या लगेगा, टैक्स लगेगा। मान लो अगर जस्ट एग्जांपल दूं कि अगर आप 3 लाख अर्निंग करते हो तो 3 लाख में से 2,50,000 हट जाएगा और 50,000 पे आपको 5% क्या लगेगा, इनकम टैक्स लगेगा। और इनकम टैक्स जितना आएगा उसके ऊपर भी 2% जो इनकम टैक्स आएगा, इनकम टैक्स की जो वैल्यू आएगी उसके ऊपर आपको 2% एजुकेशन सेस और 1% secondary and higher secondary education cess लगेगा। ओके, और अब अगर 5 लाख 1 रुपीज से लेके 10 लाख तक अर्निंग करते हो तो मान लो आप, जैसे एग्जांपल मैं देना चाहूंगा, आप 6 लाख अर्निंग करते हो तो 6 लाख में से आपका 2 लाख स्टार्टिंग वाला 2,50,000 हट जाएगा क्योंकि 2,50,000 पे कोई टैक्स नहीं है। इसके बाद 2,50,001 रुपीज से लेके 5 लाख तक आपको लगेगा 5%, मतलब 5% होगा 12,500। और इसके बाद आप सिक्स, आपका साल भर का इनकम 6 लाख है ना, तो 5 लाख टू, मतलब 5 लाख टू 6 लाख, 1 लाख और जो एक्स्ट्रा बचेगा उसके ऊपर, उस टैक्सेबल वैल्यू के ऊपर आपको 20% टैक्स लगेगा। तो 12,500 पहले वाला और उसके ऊपर भी 20% टैक्स लगेगा। और साथ में गाइस 2% इनकम टैक्स, जो यहाँ इनकम आए, इनकम टैक्स आएगा उसके ऊपर 2% इनकम टैक्स लगेगा प्लस 1% इनकम टैक्स। देन अगर आप दस लाख, 10 लाख की अर्निंग करते हो तो मैं आपको बताना चाहूंगा, जैसे मान लो आप 12 लाख अर्निंग करते हो, कितने लाख, नहीं 12 लाख नहीं, मान लो 10 लाख 50,000 अर्निंग करते हो, 10 लाख 50,000 अर्निंग करते हो, तो सबसे पहले स्टार्टिंग वाला 2.5 लाख हट जाएगा, 2,50,000 पे कोई टैक्स नहीं। फिर दूसरे वाले 2,50,001 रुपीज से लेके 5 लाख तक 5% लगेगा। फिर 5 लाख से लेके 10 लाख तक आप सभी को पता है 20% लगेगा, ट्वेंटी परसेंट, 20% मतलब 12,500 प्लस 20%। इसके बाद गए जो आपका दस, साढ़े दस लाख है ना, 10 लाख मान लो दस, टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, तो 10 लाख से ज्यादा है तो जो एक्स्ट्रा 50,000 बच रहा है ना, एक्स्ट्रा 50,000 पे आपको 30% लगेगा। मतलब स्टार्टिंग वाला दस लाख तक आपको one lakh twelve thousand five hundred भरना है, बट जो फिफ्टी थाउजेंड और बढ़ रहा है उसके ऊपर थर्टी परसेंट आपको क्या करना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। और इसके साथ ही जो यहाँ टैक्स आएगा उस पर ऊपर एक और दो परसेंट इनकम टैक्स, मतलब दो परसेंट एजुकेशन सेस और one percent secondary higher secondary education cess. अब बोलोगे सर इससे अच्छा कमाना ही छोड़ देते हैं यार, ऐसा नहीं है यार, टैक्स भी बहुत जरूरी होता है गवर्नमेंट के लिए। तो भाई ये देखो सिक्सटी टू एटी ईयर इसके अंदर का ये पढ़ लेना, क्योंकि देखो ये सब अपडेट हो चुका है, बट आपके एग्जाम में इससे रिलेटेड ही क्वेश्चंस आएगा, तो इसलिए आपको ये पढ़ के रखना है। इसके बाद एक और है अबो एटी ईयर, जिसको अप टू फाइव लाख पुराने में अबो फाइव लाख तक कोई भी टैक्स नहीं देना रहता था। ओके, तो ये एक बार पढ़ लेना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर वो पढ़ोगे तो ही नीचे का क्वेश्चन का आंसर दे पाओगे। तो चलो फटाफट सबसे पहले हम अब क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। तो अब कुछ क्वेश्चंस दिए हुए, कौन टैक्स पे करेगा कौन टैक्स नहीं पे करेगा। तो अगर मैं बात करूं सबसे पहले मिस निकिता एज 27 है, टैक्सेबल इनकम, टैक्सेबल इनकम, इनकम का स्पेलिंग इधर गलत है, ओके, टैक्सेबल इनकम, अच्छा ये भी मैं ब्लैक में लिख रहा हूँ, चलो आपको आता ही है। तो टैक्सेबल इनकम आप सभी को पता है कि अकॉर्डिंग टू our book, जो बुक के अंदर दिया हुआ उसके अंदर टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक कोई भी टैक्स नहीं लगेगा अगर आपका टैक्सेबल इनकम टू लाख फिफ्टी थाउजेंड है। तो यहाँ कितना है टू लाख थर्टी फोर थाउजेंड, तो भाई इनको कोई टैक्स नहीं पड़ेगा, नो। यहाँ क्या लिख देना, नो। ओके, three lakh twenty seven thousand, simple सी बात है, एज भी थर्टी सिक्स है, अब उसके बाद तो सबको ही टैक्स पड़ने वाला है, तो भाई इनको टैक्स थ्री लाख ट्वेंटी सेवन थाउजेंड पे टैक्स पड़ेगा, क्योंकि आप सभी को अभी हमने देखा, अभी हमने टैक्स स्लैब देखा, तो इनको पड़ने वाला है। इसके बाद eight lakh forty thousand, sixty four age है, तो एट लाख फोर्टी थाउजेंड को सिक्सटी फोर एज वाले को भी टैक्स है, बट यहाँ इनकी अर्निंग फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड है और एज एटी वन है, तो एज एटी वन के ऊपर मैं यहाँ थोड़ा दिखा देना चाहता हूँ आपको, जिससे वैसे आप पढ़ोगे तो वैसे ही आप लोग को आ जाएगा। ये बॉक्स एक बार पढ़ना जरूरी है, और वैसे आपके पास है तो मैंने एक बॉक्स बता दिया, बाकी बॉक्स आपको पढ़ना चाहिए। ये देखो सीनियर सुपर सीनियर सिटीजन, तो सुपर सीनियर सिटीजन मतलब एटी इयर्स के ऊपर भाई उनका समझ रहे हो ना, अब टाइम आ चुका है, तो अप टू फाइव लाख तक उनको कोई भी टैक्स नहीं है। तो यहाँ देखो इनका कितना four, four lakh fifty thousand taxable income है, तो इसीलिए इनको कोई टैक्स नहीं लगेगा, तो यहाँ लिख देने का नो। क्लियर, ये खत्म हो गया। अब चलते हैं अपना अगला क्वेश्चन की तरफ, जो एक क्वेश्चन और इसके अंदर दिया हुआ है बड़ू सा, तो बड़ू सा क्वेश्चन फटाक से करेंगे हम लोग। क्या दिया हुआ है इसके अंदर, इसके अंदर ये लिखा हुआ है कि करतार सिंह का जो एज है 48 एज है, वो एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करते हैं। उनको उनको टोटल इनकम जो मंथली इनकम है डिडक्शन के बाद उनको जो मिलता है वो 42,000 मिलता है हर मंथ में। और उसके अंदर वो क्या करते हैं 3000। देखो आप सभी को एक चीज बताना चाहूंगा कि अगर आप बहुत सारे ऐसे स्कीम है जिस स्कीम के अंदर अपने कुछ पैसे इन्वेस्ट करते हो या डोनेट करते हो तो उसके ऊपर आप सभी को टैक्सेस नहीं लगता। वो टैक्सेस आपका जो आप पैसा भर रहे हो वो वो क्या होता है, डिडक्ट हो जाता है, उसको डिडक्शन कर दिया जाता है। और डिडक्शन करने का जितना अमाउंट बचता है अगर वो अमाउंट टैक्स स्लैब में बन रहा है तो आपको टैक्स लगेगा, नहीं है तो आपको कोई टैक्स नहीं लगेगा। तो यहाँ करतार सिंह ने भी, करतार सिंह का जो मंथली इनकम है वो है 42,000 और 42,000 के अंदर वो 3,000 जो होता है वो पीएफ में हर महीने कंट्रीब्यूट करते हैं। इसके बाद वो N national saving certificate scheme में 50,000 देते हैं। इसके बाद गाइस इसी के साथ ही उन्होंने 12,000 पीएम रिलीफ फंड में भी दिया हुआ है। तो 50,000 जो उन्होंने नेशनल सेविंग स्कीम, ये तो जो है ये तो हर मंथली भरना पड़ेगा पीएफ 3,000। तो हमें देखना पड़ेगा कि वो कितना, मतलब स्कीम के अंदर कितना पैसा दे रहे हैं, वो स्कीम वाला पैसा पूरा एक साथ हम प्लस करेंगे। फिर प्लस करने के बाद पूरे साल भर का उनका इनकम कितना हो रहा है, कितने इनकम हो रहा है और कितनी चीजें वो स्कीम में लगा रहे हैं। तो जितनी चीजें अगर स्कीम में लगा रहे हैं जिसके ऊपर टैक्स नहीं है उसको हम माइनस करेंगे। फिर जो अमाउंट हमारे पास बचेगा वो अमाउंट हम देखेंगे कि किस स्लैब में आ रहा है, वो पहले वाले स्लैब में आ रहा है कि दूसरे वाले स्लैब में आ रहा है, किस स्लैब में आ रहा है वो हम देखेंगे और उस वाइज हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो एज भी इनका 48 है, एज 48 है मतलब ये इस स्लैब में आएंगे, ये देखो ये वाले स्लैब में आएंगे, जो स्लैब हमने सबसे पहले पढ़ा था ये वाले स्लैब में आएंगे। ओके, तो चलो फटाफट एक एक करके सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हाँ, तो सबसे पहले total monthly income, total yearly income उनका, तो टोटल इनकम 12 मंथ का टोटल, क्योंकि इनकम टैक्स पूरे साल भर का लगता है ना, इसलिए 12 इंटू 12 इंटू 42,000, तो करो 12 0 0 12 0 0 12 4, ये कितना हो गया five lakh, five lakh four thousand rupees इनको ईयरली इनका इनकम होता है, five lakh four thousand rupees. अब देख क्या बोलोगे, अरे सर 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 ये तो ये वाले स्लैब में आ रहे, नहीं ये वाले स्लैब नहीं, ये अपना कितना है, हाँ 5 लाख से ज्यादा है ना, 5 लाख से 1 रुपीज भी ज्यादा है तो भाई सर ये वाले स्लैब में आ रहे हैं, मतलब इनको 12,500 प्लस 20% और एक्स्ट्रा टैक्स देना पड़ेगा। नहीं भाई इतना जल्दी मत करो, क्योंकि अभी बहुत सारे डिडक्शन भी होंगे, क्योंकि ये बहुत सारे स्कीम में पैसे इन्वेस्ट करते हैं, तो जिसमें इन्वेस्ट करते हैं वो सभी चीजें भी क्या होगी, पहले इसमें से माइनस किया जाएगा, इसके बाद हम देखेंगे जितना बचेगा वो स्लैब डिसाइड करेगा। तो चलो सबसे पहले डिडक्शन देख लेते हैं।
तो डिडक्शन किसके किसके अंदर है? सबसे पहला तो हमें जो डिडक्शन दिया हुआ है, पहला डिडक्शन, अगर पहले डिडक्शन की बात करूं तो पहला डिडक्शन किसके अंदर है? पीएफ के अंदर है, और वो कितना है? थ्री थाउजेंड। पीएफ हर महीने भरना पड़ता है, इसलिए थ्री थाउजेंड इंटू ट्वेल्व करना पड़ेगा अपने को, तो जीरो जीरो, तो ये, ये हो गया हमारा थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज, मतलब पीएफ साल भर में भरते हैं। दूसरा जो डिडक्शन है, दूसरा डिडक्शन किसका है? वो एनएससी मतलब नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट स्कीम में भरते हैं, तो वो हम लोग दे, लिख देते हैं कितना भरते हैं वो उसके अंदर फिफ्टी थाउजेंड, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ क्योंकि एक के नीचे एक हम प्लस भी कर देंगे यहीं, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। इसके बाद गाइस वो उन्होंने पीएफ रिलीफ फंड में, पीएफ फंड में इन्होंने कितना दिया हुआ है? इन्होंने दिया हुआ है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज। तो टोटल इतना पैसा इन्होंने दिया हुआ है, तो इसका टोटल डिडक्शन कितना, टोटल डिडक्शन टोटल कितना होता है पहले ये करेंगे और इसमें से इसको माइनस कर देंगे तो अपने को पता चल जाएगा कि टैक्सेबल, तो हमें ये जो मिलेगा हमें पता चलेगा कितना हमें रिड्यूस करना पड़ेगा, तो उनके पास कितना इनकम और बच रहा है। तो जीरो जीरो जीरो, अब फाइव और सिक्स इलेवन हो गया, eleven twelve thirteen, three one four five six, तो sixty three thousand, sixty three thousand ये पैसा एक्स्ट्रा भर रहे हैं, तो सिक्सटी थ्री थाउजेंड इसमें से माइनस हो जाएगा। इसमें से हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। चलो फटाक से माइनस कर दें हम, after after deduction, okay, deduction को माइनस करें। टोटल इनकम, इनकम था five lakh four thousand rupees, उसमें से हमें कितना माइनस करना है, माइनस करना है sixty three thousand, sixty three thousand. अब चलो फटाक से माइनस कर दो, तो जीरो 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 कैंसिल, फोर में से थ्री गया तो वन बचा, देन इसके बाद टेन में से सिक्स गया, टेन में से सिक्स गया तो फोर बचा, देन इसके बाद ये बचेगा फाइव, मतलब यहाँ फोर बच गया, तो फोर थाउजेंड, अरे four lakh forty one thousand rupees. तो देखो इनका ये, इनके पास अब इनकम कितना बच रहा है, four lakh forty one thousand rupees, four lakh forty one thousand, मतलब ये कौन से स्लैब में आएंगे, ये देखो ये वाले स्लैब में, Two lakh fifty thousand one rupees से लेके फाइव लाख के बीच में अब इनका अमाउंट बच रहा है, तब इन पे ये टैक्स पड़ेगा फाइव परसेंट, टू परसेंट और वन परसेंट। समझ में आया? तो डिडक्शन करने के बाद जितना अपने पास बचेगा वो अपने लिए क्या होगा, वो अमाउंट अपने लिए होगा कि जिसके ऊपर हमें टैक्स पड़ने वाला है, वो स्लैब हमारा डिसाइड करेगा, टैक्सेबल इनकम स्लैब डिसाइड करेगा। तो चलो फटाफट अब गाइस देखो ये four lakh forty one thousand है ना, तो इसके अंदर से भी एक चीज और है अपने को सेकंड स्लैब के अंदर सबसे पहले गवर्नमेंट इसमें से क्या करती है, हम टैक्सेबल इनकम निकालते हैं। इसके भी, इसमें भी गवर्नमेंट टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक टैक्स इसको नहीं पड़ेगा, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक कोई टैक्स नहीं पड़ेगा। तो सबसे पहले फोर लाख फोर्टी वन थाउजेंड, क्योंकि आप सभी को पता है टू लाख फिफ्टी, फिफ्टी थाउजेंड तक गवर्नमेंट छूट देती है, जैसा अभी हमारे बुक के अंदर है, वैसे चेंज हो चुका है बहुत सारी चीजें, पहले बता दूं। तो जीरो जीरो जीरो, इसके बाद वन, देन फोर्टीन में से फाइव माइनस हुआ तो नाइन बचेगा, देन थ्री में से टू माइनस हुआ तो वन बचेगा। ये हो गया हमारा वन लाख नाइन्टी वन थाउजेंड। तो वन लाख नाइन्टी वन थाउजेंड हमारा टैक्सेबल इनकम है जिसके ऊपर हमें टैक्स लगने वाला है। तो पहले हमने डिड्यूस किया, डिड्यूस करने के बाद हमने ये पता लगाया कि हमें टैक्सेबल इनकम कितना होगा। तो टैक्सेबल इनकम के लिए हमें स्लैब पता चल गया कौन से स्लैब में आएगा, तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पहले हमने माइनस कर दिया। अब ये जो अमाउंट हमारे पास है ये अमाउंट पे हमें क्या लगेगा, टैक्स लगेगा। तो चलो फटाक से टैक्स निकालते हैं। तो इनकम टैक्स one lakh ninety one, ninety one thousand. तो आप सभी को देखो हमने पहले ही डिसाइड कर लिया। अब ये फोर लाख फोर्टी वन थाउजेंड वाले में मतलब फाइव परसेंट वाले में, तो इनको टैक्स कितना लगेगा, फाइव परसेंट। तो हम यहाँ देखते हैं income tax five percent upon hundred into one lakh ninety one thousand. Okay, अब देखो zero zero cancel, zero zero cancel, five zero ज़ा जीरो, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फोर। ओके, तो ये हो गया, इनको कितना टैक्स पड़ेगा, nine thousand, nine thousand five hundred and fifty rupees income tax पड़ेगा, इनकम टैक्स। बट उनको दो टैक्सेस और है, टोटल टैक्स कितना अभी अपने बताऊंगा। ये देखो एक एजुकेशन सेस और दूसरा second, secondary and higher secondary education cess. तो दूसरा सेस भी एजुकेशन सेस, एजुकेशन सेस ओके, एजुकेशन सेस किस पे लगता है? इनकम टैक्स पे। तो कितना लगता है? टू परसेंट। तो ये इसको दे दो पहला, क्योंकि ये सभी पैसा उसको भरना है एज इनकम टैक्स, तो टू परसेंट है, तो परसेंट को हम कैसा लिखते हैं? डिवाइड बाय हंड्रेड, तो two upon hundred into on income tax, income tax जिस पे जितना आया उसके ऊपर लगता है। तो ये जीरो जीरो क्या हो गया? कैंसिल हो गया। अब देखो फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन, वन इलेवन, नाइन टू ज़ा एटीन, वन नाइनटीन, और नीचे एक जीरो है कि ये, तो ये, ये कैंसिल, तो कितना बचा? Rupees one ninety one. One ninety one education cess भी देना पड़ेगा। इसके अलावा एक और है जो लास्ट वाला, ये देखो secondary and higher secondary education cess, secondary and higher secondary education cess, तो वो कितना है? वन परसेंट। ये तो डायरेक्ट ही आ जाएगा वन परसेंट। परसेंट को हटाने के लिए डिवाइड बाय हंड्रेड करते इनटू किसके ऊपर? इनकम टैक्स, जो हमारा इनकम टैक्स है उसके ऊपर नाइन फाइव फाइव जीरो, तो जीरो जीरो गए हो। अभी कितना आ गया? इसको इससे मल्टीप्लाई करो नाइन, तो nine, nine hundred fifty five one ज़ा nine hundred fifty five divide by hundred, और नीचे एक जीरो है तो ऊपर एक डिजिट के बाद डेसिमल लग जाएगा। ओके, तो ये हो गया हमारा ये, तो ये हो गया टोटल। टोटल मैं दूसरे कलर में लिख दूँ, चलो ये पहला, ये हमारा दूसरा और ये हमारा तीसरा। अब हम तीनों को क्या कर देंगे? प्लस कर देंगे। Total income tax, total income tax, total tax, तो टोटल टैक्स में पहला तो इनकम टैक्स, कलर चेंज कर ले हम, पहला nine thousand five hundred and fifty plus one ninety one plus nine five point five. अब इसको फटाक से हम प्लस कर लेते हैं, क्योंकि प्लस करने तो आप सभी को आता ही होगा ना यार, क्या ये, चलो फटाक से कितना है nine five five zero plus one ninety one plus ninety five point five. तो टोटल इनको जो टैक्स पड़ने वाला है वो टैक्स कितना पड़ने वाला है?
Nine eight three six point five rupees, मतलब nine thousand eight nine thousand eight hundred and thirty six point five rupees अपने दोस्त को क्या कर, कर पड़ने वाला है, टैक्स पड़ने वाला है। तो भाई इसका एक प्यारा सा स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये मैंने पूरा कंप्लीट आपको बता दिया एकदम प्यारे तरीके से। तो मेरे ख्याल से ये चीजें बहुत अच्छे समझ में आ गई होगी। तो भाई अपने दोस्त को इतना टैक्स भरना है सभी, इसीलिए बहुत सारे जो इन्वेस्टमेंट होते हैं जिसके अंदर हमें इनकम टैक्स की छूट होती है, तो भाई अगर हो सके तो उसमें पैसा इन्वेस्ट किया करो, गवर्नमेंट को भी फायदा होता है और आपको भी फायदा होता है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।